नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला TELEGRAM ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
नमस्कार, मैं ओम द्विवेदी और स्वागत है आपका studyforcivilservices में, जिसमें आज हम RO टेस्ट 1 के बारे में डिस्कस करेंगे। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि studyforcivilservices के कई फ्री और पेड कोर्सेज यूट्यूब और TELEGRAM पर मौजूद है, जिन्हें आप इस लिंक के थ्रू और इन दो नंबर्स पे कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के निम्नलिखित में से किस मंडल में है? पहले मंडल में, तीसरे में, सातवें में, नौवें में। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी, तृतीय मंडल में। मौर्य प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन कृषि विभाग का प्रमुख था? देखिए जब भी हम इस तरह के क्वेश्चंस को डालते हैं ना, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आने के बेसिस पे, लेकिन इसका मतलब यहाँ पर यह भी है कि जितनी भी पोस्ट है वहाँ पर, अकरा अध्यक्ष क्या है, विविता अध्यक्ष क्या है, सीता अध्यक्ष क्या है, कृषि अध्यक्ष क्या है, ये सब आपको एक बार देखनी है वहाँ पर। ठीक है, हम सारे पॉइंट्स कवर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये आपकी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस टॉपिक को जरूर देखें एक बार। ठीक है, तो देखिए इस क्वेश्चन में बढ़ते हैं आगे। अकरा अध्यक्ष, विविता अध्यक्ष, सीता अध्यक्ष या कृषि अध्यक्ष। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सीता अध्यक्ष। ये है कृषि डिपार्टमेंट से रिलेटेड मौर्य प्रशासन में। गुप्त काल के दौरान प्रसिद्ध साहित्य मृच्छकटिकम किसने लिखा है? विशाखदत्त ने, शूद्रक ने, हरिसेन ने या कालिदास ने? तो देखिए जो मृच्छकटिकम है ये शूद्रक का लिखा हुआ है और इसमें चारुदत्त और वसंत सेन की प्रेम कहानी का वर्णन है। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें कॉमन पीपल को पॉइंट आउट किया गया है और चारुदत्त एक व्यापारी था और वसंत सेन एक गणिका। तो आंसर हो गया बी। निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद गोरी को हराया? रायपाल, महिपाल, मूलराज द्वितीय या भीम वन? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, मूलराज द्वितीय। और ये कहां पर? मुल्तान में हराया था। ठीक है, मुल्तान में। ठीक है, तो जैसे कि ये क्वेश्चन है तो इसमें आपको अब मोहम्मद गोरी को टच किया, तो ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, तो इसके बारे में थोड़ा सा जरूर देख लें। बंगाल के निम्नलिखित शासक में से कौन चैतन्य महाप्रभु का समकालीन है? सिकंदर शाह, रुकनुद्दीन, बारबक शाह, अलाउद्दीन हुसैन शाह या नुसरत शाह? तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, अलाउद्दीन हुसैन शाह। ये कुछ इंपॉर्टेंट फेमस रिलीजियस पर्सनैलिटीज हैं जिनको, जिनके समकालीन हमको पता होने चाहिए कि तुलसी का समकालीन कौन था, कालिदास का, कबीर का, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है ना। तो उसी तरह चैतन्य महाप्रभु अलाउद्दीन हुसैन शाह, आंसर सी।
निम्नलिखित में से कौन सा प्रांत उसके संस्थापक के साथ सही ढंग से मेल नहीं खाता है? Which of the following province is not correctly matched with their founder? तो हैदराबाद, निजामुल मुल्क, मैसूर, टीपू सुल्तान, जयपुर, जयसिंह, अवध, सादत खान। तो ये देखिए सभी फाउंडर्स सही मैच्ड हैं सिवाय मैसूर टीपू सुल्तान के, क्योंकि मैसूर हैदर अली होना चाहिए ना, हैदर अली। और ये कब की बात है? एटीन सेंचुरी है ना। और जयसिंह जयपुर, ठीक है, ये भी सही है और ये भी एटीन सेंचुरी का है। और आपका सादत खान अवध, ये भी सही है, 1722-24 के आसपास की बात है ये, है ना। और निज़ामुल मुल्क हैदराबाद, ये भी सही है और ये भी सत्रह सौ चौबीस है ना। तो आंसर हो जाएगा इसका बी। भारत आने वाले प्रथम ब्रिटिश नागरिक कौन थे? Vasco da Gama, captain Hawkins, Job Charnock या जॉन मेंडनहॉल। तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये और इसका आंसर है डी, जॉन मेंडनहॉल। और ये जो वास्को डी गामा थे ये भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय यात्री थे, है ना, यूरोपीय। और कैप्टन हॉकिंस हैं जो, ये प्रथम अंग्रेज दूत जो कि जहांगीर के टाइम पर आए थे, है ना, जहांगीर के टाइम पर, याद रखना है आपको। और जॉब चर्नॉक हैं जो, वो कलकत्ता के संस्थापक हैं, है ना, कलकत्ता शहर। आंसर हो जाएगा जॉब जॉन मिंडनहॉल। अंग्रेज संरक्षण प्राप्त बंगाल का पहला नवाब कौन था? मीर जाफर, मीर कासिम, नजमुद्दौला या मुबारकुद्दौला। तो हम जानते हैं कि बक्सर का जो युद्ध हुआ था उसके बाद 5 फरवरी, डेट्स भी कुछ कुछ याद होनी चाहिए यूपी के एग्जाम में, 1765 को मीर जाफर की डेथ के बाद कंपनी ने उसके बेटे नजमुद्दौला को अपने संरक्षण में बंगाल का नवाब बनाया था। तो आंसर हो जाएगा सी। धन के निष्कासन को अनिष्टों का अनिष्ट किसने कहा? Who said the evils of all evils for drain of wealth? तो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी है किसकी वैसे? यह है सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने दी थी। कहाँ पर? Poverty and un British rule in India, ये हमें पता है। उसके अलावा अनिष्टों का अनिष्ट भी दादा भाई नौरोजी ने ही कहा था। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि एम जी रानाडे ने कहा था कि वन थर्ड राष्ट्रीय पूंजी किसी ना किसी फॉर्म में भारत के बाहर जाती है, ठीक है। और जो आर सी दत्त की बुक है इसके बारे में, ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में, वो है इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया। और गोपाल कृष्ण गोखले हैं, उन्होंने 1909 में, वो एक में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बजट पर भाषण देते हुए ड्रेन ऑफ वेल्थ पर भाषण दिया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी।
निम्नलिखित वाक्यों पर ध्यान दें। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. देखिए, the revolt of 1857 was led by Maulvi Ahmadullah in Rohilkhand. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व रुहेलखंड में मौलवी अहमदुल्ला ने किया। फैजाबाद से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व खान बहादुर खान ने किया। तो इनमें से कौन सा सही है ये बताना है हमें, ठीक है। तो देखिए, जो रुहेलखंड से किया था वो किया था आपका खान बहादुर खान ने, और फैजाबाद से किया था मौलवी अहमदुल्ला ने। तो दोनों आपस में क्रॉस मैच्ड हैं, तो दोनों ही गलत हो गए। आंसर हो गया नाइदर, डी आंसर। निम्नलिखित कथन पर विचार करें। वोल्गा यूरोप की सबसे लंबी नदी है। Volga is the longest river of Europe. यह कैस्पियन सागर में गिरती है, drains into the Caspian Sea. इनमें से कौन सा सही है ये बताना है। तो देखिए, एक केवल एक सही है, दोनों सही है, या दूसरा सही है, या कोई भी सही नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी, क्योंकि ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। यूरोप की सबसे लंबी नदी है जो वो वोल्गा है, और ओरिजिनेट कहाँ से होती है ये? गिरती तो आपकी कैस्पियन सी में है, लेकिन ओरिजिनेट होती है ये वोल्दाई हिल्स से, वोल्दाई हिल्स, ठीक है। और इसे रशिया की नेशनल रिवर भी कहते हैं, याद रखिएगा, एक फैक्ट और है, रशिया की नेशनल रिवर। निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? ग्लेशियल मैदान, ग्लेशियल प्लेन्स हैं जो, वो प्लेन्स ऑफ कनाडा है, कनाडा का मैदान बिल्कुल सही है। कास्ट मैदान यूगोस्लाविया, ये भी सही है। लोएस मैदान चीन, ये भी सही है। और लावा मैदान हंगेरियन मैदान, ये गलत है, क्योंकि जो हंगेरियन प्लेन्स हैं वो डायस्ट्रोफिक प्लेन है। कैसे हैं? डायस्ट्रोफिक, ठीक है, ये डायस्ट्रोफिक प्लेन्स है। और आपका जो लावा प्लेन्स की बात हो रही है वो क्या है? वो आपके, अ, जैसे डेक्कन प्लेट्यू हो गया, उसके अलावा जावा आइलैंड्स हो गए, है ना, इंडोनेशिया में। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि गलत वाला पूछा था। निम्नलिखित प्रमुख ज्वालामुखी में से कौन यूएसए में स्थित नहीं है? Which among the following major volcano is not located in USA? तो देखिए, रेनर यूएसए में है, कटमई यूएसए में है, सास्ता यूएसए में है, और जो मेयन है ये आपका फिलीपींस में है। ये काफ़ी फेमस है ना, फिलीपींस में, ठीक है, ये याद रखिएगा। और आंसर हो जाएगा डी।
Consider the following statement about seismic waves. भूकंपीय तरंगों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जो एस तरंगे हैं, अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं वो, जो कि प्रकाश तरंगों के अनुरूप होती हैं। S waves are transverse waves analogous to light waves. ठीक स्टेटमेंट है ये। उसके अलावा दूसरा देखिए, ये लहरें केवल तरल माध्यम से गुजरती हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जो एस वेव्स हैं वो आपका सिर्फ सॉलिड से होकर के गुजरती हैं और लिक्विड में ख़त्म हो जाती हैं, ओनली सॉलिड, ठीक है। और आपका जो पी वेव्स होती हैं वो सॉलिड में और लिक्विड दोनों में जाती है, ठीक है, बस स्लो हो जाती हैं थोड़ा लिक्विड में, लेकिन पास हो जाती हैं यहाँ से पी वेव्स। तो इसमें एस वेव्स की बात चल रही है, तो ये क्वेश्चन, ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ये वाला सही हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा A only one. Wichert Gutenberg जो डिसकंटिन्यूटी है वो कहाँ पाई जाती है, ये पूछा जा रहा है इसमें। देखिए क्रस्ट और मेंटल के बीच में मिलती है, अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच मिलती है, मेंटल और कोर के बीच में, या भीतरी कोर और बाहरी कोर, कोर के बीच में। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि क्रस्ट और मेंटल के जो बीच में मिलेगी उसका नाम है मोहो डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। और जो अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच है उसका नाम है रैपिटी, और जो मेंटल और कोर के बीच में है वो है आपकी गुटनबर्ग, ठीक है। और जो इनर कोर और आउटर कोर के बीच में है वो है, उसका नाम है लेहमन, ठीक है। तो ये कुछ डिसकंटिन्यूटीज हैं जो आपको याद होनी चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Consider the following statement. Stratosphere में तापमान ऊपर की ओर बढ़ता है, मीजोस्फीयर में तापमान ऊपर की ओर घटता है। इनमें से कौन सा सही है पूछा है। तो ये हमें पता है कि जब हम ट्रोपोस्फियर में ऊपर की ओर जाते हैं तो टेम्परेचर घटता है, और फिर जब स्ट्रेटोस्फीयर आता है तो उसमें टेम्परेचर बढ़ने लगता है, और फिर मीजोस्फीयर में टेम्परेचर वापस से घटता है, ठीक है। तो यही इसमें पूछ रहा है कि मीजोस्फीयर में घटता है और स्ट्रेटोस्फीयर में ऊपर की ओर बढ़ता है। तो जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगी वैसे वैसे टेम्परेचर घटेगा यहाँ पर मीजोस्फीयर में, और स्ट्रेटोस्फीयर में बढ़ेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका सी। निम्नलिखित कथन पर विचार करें। देखिए पछुआ पवनें सर्दियों के मौसम में महाद्वीपों पर अधिक नियमित और स्थिर रहती हैं। पछुआ पवनों के क्षेत्र को हेडली सेल कहा जाता है। इनमें से कौन सा सही है पूछ रहे हैं, ठीक है। Westerlies are more regular and constant over continents during winter season. तो देखिए ये स्टेटमेंट हो गया आपका गलत।
है ना, क्योंकि ये स्टेटमेंट किसके बारे में है? ट्रेड विंड्स के बारे में। और पछुआ पवनों के क्षेत्र को हेडली सेल कहते हैं, ये भी गलत, क्योंकि ये स्टेटमेंट भी ट्रेड विंड्स के बारे में है। तो ये कथन जो है दोनों ट्रेड विंड से रिलेटेड है, ना कि वेस्टर्लीज से रिलेटेड। तो आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सूखा क्षेत्र नहीं है? मिर्जापुर, पलामऊ, कालाहांडी या कोटा। कहाँ कहाँ पर है ये? ये आपका उत्तर प्रदेश में है, पलामऊ झारखंड, कालाहांडी उड़ीसा और कोटा आपका राजस्थान। अब गेस कीजिए कि कौन सा सूखा क्षेत्र नहीं है। तो देखिए ये भी सूखा क्षेत्र है, ये भी सूखा क्षेत्र है और ये भी सूखा क्षेत्र की लिस्ट में है, ये तीनों हैं। और कोटा आपका ड्रॉट प्रोन एरिया लिस्ट में नहीं है। तो आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन मिट्टी के बारे में सही है? लेटराइट मिट्टी है जो, वो आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड में समृद्ध है, बिल्कुल सही। काली मिट्टी में आयरन और ह्यूमस से भरपूर है, ठीक है, तो ये भी सही। तो दोनों सही हैं, आंसर हो जाएगा सी, दोनों सही। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। गोदावरी और कृष्णा नदी का डेल्टा क्षेत्र ज्वारीय वन से समृद्ध है, बिल्कुल सही। और ये सदाबहार जंगल है, ये भी सही। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, दोनों स्टेटमेंट यहाँ सही है और सही ही पूछा है, तो आंसर हो गया सी। निम्नलिखित कथन पर विचार करें, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. भारत में सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन की जो मांग है, एकल संविधान की जो मांग है, वो सबसे पहले स्वराज पार्टी ने 1924 में की थी, बिल्कुल सही बात है। और 1922 में महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका की तर्ज पर संविधान सभा की बात कही थी, ये स्टेटमेंट भी एकदम सही है। तो अगर सही पूछा है तो आंसर हो गया हमारा C, both one and two. निम्नलिखित कथन पर विचार करें। प्रस्तावना की अवधारणा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से ली गई है, बिल्कुल सही। और प्रस्तावना की जो भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो आंसर हो गया सी। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि जैसे यहाँ पर हमने ये क्वेश्चन डाला है कि कौन सी चीज़ कहाँ से बोरो की गई है, तो आप ये एक बार लिस्ट पूरी देख लीजिएगा कि कौन सी चीज़ किस किस जगह से बोरो की गई है।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वंदे मातरम जो राष्ट्रीय गीत है वो केवल बंगाली में बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था, तो ऐसा नहीं है, ये बंगाली के साथ साथ संस्कृत में भी लिखा गया था, ठीक है। और जनगण मन है जो, वो जो हमारा राष्ट्रगान है उसको केवल बंगाली में रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है, ये बात बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, केवल दो सही है इसका। निम्नलिखित राज्यों को उनके गठन के हिसाब से व्यवस्थित करें। Arrange the following states in order to their formation. तो देखिए महाराष्ट्र जो बना था वो कब बना था आपका 1960 में। मणिपुर बना था आपका 1971 में। वहीं आपका सिक्किम बना था 1974 में और तेलंगाना बना था 2014 में। तो अगर इसको अरेंज करेंगे तो आंसर हो जाएगा आपका बी 1342। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद नागरिकता प्राप्त करने और समाप्त करने की शक्ति प्रदान करता है? Which of the following article provide the power to attain and lose the citizenship. देखिए आपको पता है कि सिटीजनशिप कहाँ 5 से 11 तक दिया गया है, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 11, डी आंसर। नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत है ना, natural principle of natural justice, ये कहाँ पर है, किस अनुच्छेद में निहित है? ठीक है, डायरेक्टली तो मेंशन नहीं है लेकिन इम्प्लिसिट पूछ रहा है कहाँ पर है ये, है ना। अनुच्छेद 12 में है, 13 में है, 14 में है या 15 में है। तो देखिए नेचुरल जस्टिस का जो सिद्धांत है वो आर्टिकल 14 में निहित है, जिसमें इक्वालिटी और इक्विटी की बात की गई है। संसद को यह शक्ति किस अनुच्छेद से मिलती है कि वह विधि बनाकर सरकारी सेवाओं में नियुक्त के, नियुक्ति के लिए किसी राज्य में निवास की अर्हता, ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात है, विहित कर सकती है। From which article does parliament get the power to make law for the qualification of residence in a state for appointment in government services? तो अनुच्छेद 16(3 में, 4 में, 16(4 का में या अनुच्छेद 16(5 में। तो, तो ये पावर संसद को आर्टिकल 16(3 के तहत मिलती है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए।
भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में आपातकाल का प्रावधान है? Which of the following parts of Indian Constitution having the provision of emergency? Part 14 में, पार्ट 15 में, पार्ट 17 में या पार्ट 18 में? तो देखिए आपको कुछ जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो 14 में क्या दिया गया है? Services under union and state, है ना, सर्विसेज सेवाओं के बारे में है। और आपका पार्ट 15 में क्या है? ये इलेक्शन है। और पार्ट 17 है जो, उसमें क्या है? ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में है, ठीक है। और जो पार्ट 18 है वो आपका इमरजेंसी के बारे में है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? डी। भारतीय संविधान की निम्नलिखित अनुसूची में से कौन सा नगर पालिका के बारे में है? Which of the following schedule of Indian Constitution is about municipality? तो म्युनिसिपैलिटी के बारे में इलेवेंथ शेड्यूल में है, बारहवीं अनुसूची में है, दसवीं में है, नवीं में है। तो देखिए नवीं अनुसूची तो आपका एंटी एक्विजिशन लॉ वाला है, है ना। इसमें क्या है? इसमें है कि जब, आ, संसद को किसी कोर्ट का इंटरफेरेंस नहीं चाहिए तो उसको क्या है, ये नवीं अनुसूची में डाल देते हैं। और वहीं दसवीं अनुसूची में क्या है, दल बदल वाला, है ना? दल बदल, इस ये दल बदल मतलब इसको इंग्लिश में बोलते हैं anti defection law, anti defection, ठीक है। और बारहवीं अनुसूची में आपका म्युनिसिपैलिटी वाला है, तो option B is the answer. और ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत वाला, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? Which of the following is not the feature of Indian Constitution? सबसे लंबा लिखित संविधान, लेंदिएस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, कठोर संविधान, सरकार का संसदीय स्वरूप और मौलिक अधिकार। देखिए पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट तो है हमारी, बिल्कुल सही। उसके अलावा फंडामेंटल राइट्स भी हैं, ये भी बिल्कुल सही। लेंदिएस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, सबसे लंबा लिखित संविधान भी भारतीय संविधान है। लेकिन जो रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन की बात है ये अधूरा है, क्योंकि हमारा संविधान सिंथेसिस है किसकी, रिजिड और फ्लेक्सिबल दोनों की, ठीक है। बी आर अंबेडकर ने बोला भी है कि हमारा संविधान एज पर द नीड काम करता है, ठीक है, जरूरत पड़ने पर रिजिड और जरूरत पड़ने पर लचीला यानी फ्लेक्सिबल। तो आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का बी।
हेड ऑफिस ऑफ सिडबी, ठीक है, सिडबी का हेड ऑफिस कहाँ पर है? लखनऊ में है, इंदौर में है, नई दिल्ली में है, मुंबई में है। तो देखिए सिडबी की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, कभी-कभी फुल फॉर्म ही पूछ लेते हैं। तो सिडबी की फुल फॉर्म है small scale industries development bank of India, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? वो है लखनऊ में। और उत्तर प्रदेश का एग्ज़ाम है और उत्तर प्रदेश में ही इसका हेडक्वार्टर है, तो याद रखिएगा। कलानुक्रमिक क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें। Arrange the following in a chronological order. देखिए कुछ schemes, plans and policies government की ऐसी होती हैं जो काफ़ी बेंचमार्क वाली होती हैं, ठीक है, तो उनको आपको याद रखना चाहिए, मतलब मंथ एग्जैक्टली नहीं तो कम से कम ईयर तो याद होना ही चाहिए। तो देखिए जननी सुरक्षा योजना, स्टार्टअप इंडिया, सौभाग्य योजना, इन तीनों में ये कब कौन सी आई ये आपको अरेंज करना है। तो देखिए जननी सुरक्षा योजना है जो, ये है आपकी 2015 की, ठीक है। स्टार्टअप इंडिया है जो, ये 2016 की है, और सौभाग्य योजना है जो, ये 2017 की है, ठीक है। तो एक क्रम क्रम से ही अरेंज है, आंसर हो जाएगा ए वन टू थ्री। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना ने सामाजिक न्याय और समता के साथ विकास के बारे में ध्यान केंद्रित किया? Which among the following five year plan focused about growth and social justice and equity? Sixth five year plan ने, सेवेंथ ने, एट्थ ने या नाइन्थ ने? तो इस क्वेश्चन का आंसर है D, ninth five year plan ने। और ये कब से कब तक चला? नाइन्थ चला है 1997 से 2002 तक, ठीक है। आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन राज्य के लिए राजस्व का स्रोत नहीं है? ठीक है, which of the following is not the source of revenue for state. State के रेवेन्यूज की बात चल रही है। तो देखिए लैंड रेवेन्यू है, स्टैम्प पंजीकरण, स्टैम्प रजिस्ट्रेशन भी है, ठीक है, स्टेट ड्यूटी ये भी है, और loan raised by the RBI, RBI से लिया गया कर्ज। भाई कर्ज है तो ये रेवेन्यू कैसे हो सकता है ना, ये तो एक्सपेंडिचर है। तो आंसर हो जाएगा D. Ease of doing business की जो रिपोर्ट आती है उसको कौन जारी करता है? वर्ल्ड बैंक जारी करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम विश्व आर्थिक मंच जारी करता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जारी करता है, या ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जारी करता है। तो ये आपको सब याद होने चाहिए कि ये सारे जो इम्पोर्टेंट संगठन हैं ये कौन-कौन सी रिपोर्ट जो इम्पोर्टेंट रिपोर्ट्स हैं वो जारी करते हैं और इंडिया की उनमें क्या-क्या रैंकिंग है, ठीक है। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक ग्रुप, ठीक है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कौन जारी करता है? World bank group.
इलेक्ट्रिक मोटर परिवर्तित करता है, electric motor converts mechanical energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में या विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में। तो देखिए ये जो या, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत एनर्जी में कन्वर्ट करता है इसको तो कहते हैं डायनामो, ठीक है। और जो विद्युत को यांत्रिक में करता है वो है आपका इलेक्ट्रिक मोटर, और जो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि में करता है उसको कहते हैं लाउड स्पीकर, ठीक है, लाउड स्पीकर। और जो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश में करता है उसको कहते हैं ट्यूबलाइट। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी। जी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पृथ्वी के घूमने के कारण जी घटता है और यदि पृथ्वी की कोणीय गति बढ़ती है तो जी घटता है। G decreases due to the rotation of the earth और G decreases if angular speed of earth increases, ठीक है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है। और इसके बारे में एक चीज और याद रखनी है क्या, maximum at poles and minimum at equator. इन दोनों, जब ये दोनों ही सही हैं तो आंसर हो जाएगा सी। आयनिक बंध के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Consider the following statement about ionic bond. कौन से होते हैं आयोनिक बॉन्ड? होता क्या है कि जब देखिए इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट ट्रांसफर से बॉन्ड बनाना पड़ता है ना, जैसे कि NaCl हो गया, ठीक है, एक यहाँ पर और यहाँ पर पेयरिंग है सबकी, यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड होता है, तो ये यहाँ से कंप्लीट ट्रांसफर हो जाता है, तो Na plus Cl minus, ठीक है। तो जब कंप्लीट ट्रांसफर हो रहा है तो उसको आयोनिक बॉन्ड की कैटेगरी में आते हैं। तो देखिए ये <clears throat> अब आप इस एग्जाम्पल से थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि they are soluble in water, पानी में घुलनशील है, बिल्कुल सही, और उनके पास उच्च गलनांक यानी हाई मेल्टिंग पॉइंट और लो क्वथनांक, लो बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि आयोनिक बॉन्ड्स का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही हाई होता है। आंसर बी। नेफ्रोलॉजी है, nephrology is study of kidney, गुर्दे का अध्ययन, लिवर का अध्ययन, मानव सौंदर्य का अध्ययन या कवक का अध्ययन। तो कवक का अध्ययन क्या होता है? कवक का अध्ययन होता है आपका माइकोलॉजी। और मा-, मानव सौंदर्य का अध्ययन क्या होता है? कैटोलॉजी, कैलोलॉजी सॉरी, ठीक है। और लिवर का अध्ययन होता है आपका हेपेटोलॉजी, हेपेटोलॉजी, ठीक है। और नेफ्रोलॉजी क्या होता है? गुर्दे का अध्ययन, स्टडी ऑफ किडनी।
मशरूम जीव जगत के किस श्रेणी में आता है? Mushroom comes under which of the following category of living world? Monera, Protista, fungi या प्लांटे? तो देखिए, जो आपका मशरूम है वो एक फंगस की कैटेगरी में आता है, ठीक है। आंसर सी। देश की पहली सी प्लेन सेवा कहाँ शुरू की गई है? Where the country's first sea plane service has been launched? Gujarat में, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में या गोवा में? ये चारों ही कोस्टल स्टेट्स हैं। तो देखिए, ये जो सी प्लेन सर्विस है वो गुजरात में स्टार्ट की गई है। और कहाँ पे? ये जो आपकी स्टैचू ऑफ यूनिटी है ना, और उसमें ये किस जगह पर? केवड़िया, ठीक है, केवड़िया से स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी ये? अहमदाबाद तक। तो आंसर हो जाएगा ए, गुजरात। और इसको चलाएगा कौन? स्पाइस जेट, ठीक है। उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन पैकेज के लिए आत्मनिर्भर पैकेज 3.0 में कितनी राशि की घोषणा की गई है? How much amount has been announced in Atmanirbhar package 3.0 for production linked incentive package? दो लाख करोड़, तीन लाख करोड़, चार लाख करोड़ या पांच लाख करोड़? तो देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए, दो lakh crore. Consider the following statement. देखिए, अभी अभी यूएस के इलेक्शन हुए हैं ना, क्या इलेक्शन से रिलेटेड क्या क्या पूछते हैं वो, ये सारी चीज़ें इसमें आपको दी गई हैं, एक बार इनको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए, जोसेफ बिडेन जूनियर ये फोर्टी सिक्स्थ यूएस प्रेसिडेंट बने और ये सबसे बूढ़े प्रेसिडेंट हैं जो यूएसए की हिस्ट्री में इलेक्ट हुए हैं, ठीक है। इलेक्ट जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये स्टेटमेंट एकदम सही है। उसके अलावा जो आपकी कमला हैरिस हैं वो पहली ब्लैक इंडियन अमेरिकन वुमेन है, ठीक है, to serve as vice president, ठीक है। ये पहली ब्लैक इंडियन अमेरिकन है, ये भी सही। और जो ये जोसेफ रॉबिनेट बिडेन है जूनियर, ये फोर्टी सेवेंथ वाइस प्रेसिडेंट थे यूएसए के, अभी तक ये वाइस प्रेसिडेंट थे, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो अब ये, ये कौन सी हो गई होंगी? ये होंगी फोर्टी एट्थ, है ना, क्योंकि ये फोर्टी सेवन थे, ये बन गए राष्ट्रपति, तो ये हो गई अब वाइस प्रेसिडेंट फोर्टी एट्थ, ठीक है। Both of them are the member of Democratic Party, दोनों ही डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं, ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है। तो इलेक्शंस, यूएस इलेक्शन से रिलेटेड या तो देखिए वो ये पूछेंगे कि वाइस प्रेसिडेंट कौन है, या पूछेंगे प्रेसिडेंट कौन बने, या पूछेंगे कौन से नंबर के बने, या ये पूछेंगे ये वाइस प्रेसिडेंट कौन से नंबर की थी, ठीक है, या ये प्रेसिडेंट कौन से नंबर के वाइस प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो ये सारा एक इन्फॉर्मेटिव क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, करेक्ट पूछा है, D, one two and three four.
किस टीम में आईपीएल 2020 का फाइनल मैच जीता? Which team won IPL 2020 final match? Mumbai Indians, Delhi Capitals, match tie हो गया था या इनमें से कोई नहीं जीता? तो इस क्वेश्चन का आंसर है मुंबई इंडियंस। अब ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आईपीएल से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं कि मुंबई इंडियंस ने किसको हराया था, दिल्ली कैपिटल्स को, उसके अलावा किसको क्या क्या अवार्ड्स मिले हैं ना, ऑरेंज कैप वगैरह जो भी मिलते हैं अवार्ड्स वो सारे, ये आपकी ज़िम्मेदारी है आईपीएल 2020 से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं वो एक बार देख लें। निम्नलिखित में से किसने सर्वश्रेष्ठ ड्रामा श्रेणी में 2020 अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड जीता है, है ना? Which among the following won 2020 International Emmy Award in Best Drama category? Responsible Child, Old People's Home, Old People's Home या दिल्ली क्राइम्स या एलिजाबेथ इज मिसिंग। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है दिल्ली क्राइम्स। एमी अवार्ड मिला है इनको अभी बेस्ट ड्रामा के लिए। आंसर सी। निम्नलिखित में से किस राज्य ने मत्स्य पालन क्षेत्र में पुरस्कार जीता है? देखिए पेयर्स हैं इसमें, आपको ढूंढना है कि कौन सा पेयर है जिसने वो जीता है। उड़ीसा, यूपी, असम, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गोवा, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, गुजरात, छत्तीसगढ़, मणिपुर। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखनी है, कहीं वो ये पूछे कि किसने मरीन स्टेट कैटेगरी में जीता है, तो आंसर हो जाएगा आपका उड़ीसा। ठीक है, और अगर ये पूछते हैं कि इनलैंड स्टेट कैटेगरी में किसने पूछा है, जीता है, तो वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। और अगर पूछते हैं कि हिली और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में से किसने जीता है, तो आंसर हो जाएगा असम। ठीक है, याद रखिएगा ये फैक्ट। निम्नलिखित में से कौन यूपी डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का नोड नहीं है? लखनऊ, झांसी, अलीगढ़ और मेरठ। तो देखिए ये जो आपका डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है, इसके जो कुछ नोड्स हैं वो क्या है? लखनऊ है, कानपुर है और झांसी है, उसके अलावा आगरा है, अलीगढ़ है और चित्रकूट है। ठीक है, ये कुछ नोट्स हैं, तो इनको याद रखिएगा। तो आंसर हो जाएगा इसका, नहीं पूछा है, मेरठ डी आंसर। यूपी के निम्नलिखित जिलों को पश्चिम से पूर्व की ओर व्यवस्थित करें। ठीक है, west to east, Lucknow, Farrukhabad, Hardoi और एटा। तो इनको अगर हम अरेंज करेंगे तो इसका ऑर्डर बनेगा एटा, फर्रुखाबाद, हरदोई और लखनऊ। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा सी, फोर टू थ्री वन।
नैमिषारण्य यूपी में निम्नलिखित में से किस ज़िले में स्थित है? बाराबंकी, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा बी सीतापुर। किस सरकार ने प्रवासी राहत मित्र ये ऐप लॉन्च किया है? बिहार ने, उत्तर प्रदेश ने, दिल्ली ने या मध्य प्रदेश ने? तो देखिए, प्रवासी राहत मित्र है जो, वो उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च किया है। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। और ये वो स्लाइड है जिसे आप पॉज करेंगे और, और अपना स्कोर हमें कमेंट्स के माध्यम से बताएँगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की बटन दबाइए। जल्द ही मिलेंगे अगले टॉप 50 क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।